नमस्कार, आज मैं Aloo Ki sabji bina tamatar pyaj lehsun का बनाने जा रही हूँ। इसके लिए हमने बॉयल किया हुआ आलू को लिए है। ये बॉयल किया हुआ आलू है। Aloo Ki sabji बनाने के लिए दो बड़ा चम्मच दही को लिए हैं और दही में थोड़ा सा पानी को डाल करके इसे हम पतला कर लिए हैं। अब इसमें हम मसाला को डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच से भी कम जीरा पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर जिसे हम दरदरा कूटे हैं, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक नमक स्वाद अनुसार। और मसाला को पहले हम दही में अच्छी तरह से मिला लेते हैं। इधर गैस ऑन करके फ्राई पैन को चढ़ा दिए हैं और फ्राई पैन में दो छोटा चम्मच सरसों का तेल को डाल दिए हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच राई है, राई को डाल देते हैं। राई को डालने के बाद गैस का फ्लेम को लो कर देते हैं। राई चटकने लगा। अब इसमें हम जो दही में मसाला को मिलाए थे उसे डाल देते हैं। और इसे मसाला को और दही को अच्छी तरह से भून लेते हैं। मसाला अच्छी तरह से भुना गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा कसूरी मेथी है उसे हम हाथ से इस तरह से करके डाल देते हैं और इसे भी मिला लेते हैं। मिलाने के बाद बॉयल किया हुआ आलू है उसे हम इस तरह से रफली तोड़ लिए हैं, उसे डाल देते हैं। और आलू में मसाला को अच्छी तरह से पहले मिला लेते हैं चलाते हुए। आलू को मसाला में अच्छी तरह से मिला लिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी को डाल देते हैं। यदि बॉयल किया हुआ आलू है तो ये सब्ज़ी पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाने वाली है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। इसे आप रोटी, पराठा, पूड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। पानी लगभग आधा ग्लास डाले हैं इसमें और गैस का फ्लेम को लो करके पाँच मिनट के लिए इसे ढक देते हैं, जिससे कि सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाए। लगभग पाँच मिनट हो गया, अब सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। Aloo Ki sabji बनकर तैयार है। अब एक दो आलू को इस तरह से मैश कर लेते हैं, जिससे कि ग्रेवी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा।
और इसे मिला लेते हैं। मिलाने के बाद आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर है उसे डाल देते हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता को डाल करके इसे चला लेते हैं और गैस को ऑफ करके इसे हम सर्व कर लेते हैं। Aloo Ki sabji को सर्व कर लिए हैं। यदि मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।